वेंस्देश स्पेशल के इस वीडियो में दोस्तों आपका स्वागत है आज बहुत ही स्पेशल वीडियो होने वाला है क्योंकि आज मैं आपके सामने 15 स्पेशल कैंडर स्टिक पैटर्ण्स के बारे में बात करूँगा जो हम सब को जानना चाहिए basic candlestick patterns, important candlestick patterns और बहुत ही relevant candlestick patterns तो यह बहुत interesting होने वाला है थोड़ा लंबा हो सकता है चल जायए बत लास्ट तक देखेगा आपको बहुत learning मिलने वाली है practically आप कैसे उसको use करें, stock कैसे identify करें, कैसे उसुइ पर participate करें यह सारी बाते आज दिसकस करूँगा दोस्तों मेरा नाम है विविक बजाच और मैं हूँ मार्किट में कई सालों से मुझे समद में आता है मार्किट में चलता क्या है शुरुआत करने चे पहले मैं आपको बाइब बतायता हूँ कि यह जो discussion पूरा मैं करूंगा इसका English में detailed literature हमने already record किया हुआ है तो आप ilanmarkets.com slash blog अगर आप उसमें जाएंगे तो यहाँ पर आपको नजर आएगा all 35 candlestick charts मैंने इसमें से 35 में से 15 आपके लिए select किया है और ये जो blog है इसमें तकरिवन 6 लाग से जादा लोगों ने इस blog से learning का फाइदा उठाया है तो आप भी definitely फाइदा उठायेगा अंदर जायेगा सारे candlestick pattern के बारे में बहुत ही प्यार से हम लोग ने समझाया है English में है, text based है तो आप देखिएगा आपको समझ में काफी आएगा इस 35 में से मैं 15 की आज बात करूँगा जो आपको जरूर से जरूर market में practice करना चाहिए specially अगर आप market में reversal trade करना चाहिए तो अब ये reversal कहा है जब हम लोग candlestick pattern की बात करते हैं तो दो भाग में मैं इसको divide कर देना चाहता हूँ एक है जो candlestick हमको एक continuation of a trend बताता है कि अगर market uptrending है तो वो candle अगर बन रहा है तो market uptrending ही रहेगा और एक है reversal कि अगर market uptrending है और उपर जाके अगर कुछ ऐसा formation होता है जिससे लगता है कि वो शायद uptrend खतम हो जाएगा तो उसको बोलते है reversal pattern तो अगर आप समझ रहे मैं क्या बूल रहा हूँ candle stick के बारे में actually मैंने discussion की भी है इसलिए मैं basics of candle stick अभी नहीं पढ़ा रहा हूँ अगर आप learn to trade के session number 18 जिसका मैं link यहाँ पर देता हूँ उसमें मैंने एकदम छोटे बच्चे की तरह लोगों को candle stick के बारे में समझा है कि candle stick होता क्या है उसको क्यों देखना चाहिए और उसका relevance क्या है तो आज मैं basic में discuss करूँगा अगर आप वो basic में जानते हैं तो आप या तो वो ब्लॉग पढ़ लिजे या मेरा वो जो वीडियो है basics about candle stick उसको देख लिजे तो continue करते हैं कि या तो continuation होगा pattern का या reversal होगा एक और बात अपने को ध्यान में रखने है कि जब हम candle stick की बात करते है तो एक candle होता है candle आप समझे के होंगे एक candle होता है जिसमें body होती है और जिसमें उपर का part होता है नीचे का part होता है एक candle अपने आप में कुछ बताता है और वहीं पर अगर हम एक और candle add कर दें तो दौनों मिल के कुछ बताते हैं एक और candle add कर दें तो तीनों मिल के कुछ बताता है तो point यह है कि किसी भी तरह का market का एक action को हमको predict करना है तो हम single candle pattern भी देख सकते है multi candle pattern भी देख सकते है तो यह 15 जो मैं आज discuss करूँगा इसमें से कुछ single है और कुछ multiple है तो जैसे-जैसे concept discuss करूँगा वैसे-वैसे आपकी स्केंडस्तानी हो जाएगी दूसरी बात अब मैं आपको process बताना चाहता हूँ कि जबी भी आप candle stick point भी से market में study करेंगे तो तीन step याद रखिए और इसको एक दो माइंड में set कर लिजे IPC इंडियन पैनल कोट वाला IPC नहीं IPC I मतलब identification पहला step है identification कि हम उस pattern को चाहिए वो single candle है या dual candle है इस pattern को देखके मैं identify कर रहे है ये क्या pattern है देखे नाम उतना important नहीं है बट नाम अगर रहता है तो mind जल्दी respond करता है जैसे मेरा नाम विवेक है तो आप उससे जल्दी respond करेंगे चहरा तो शायद मेरा unique है तो हो सकता आप respond नहीं करता है similarly candle stick में भी patterns के अंदर में नाम important होता है तो आप अच्छा है उस नाम को आप जानते हैं तो तो पहला है identification मतलब नाम क्या है दूसरा placement ये बहुत important है कि अगर एक particular candle stick pattern कहीं किस्से में आ गया है वो कहां आया कब आया ये जानना जरूरी है क्योंकि गिरते वे बजार में जब candle का एक pattern बनता है चर्थे वे बजार में अगर candle का एक pattern बनता है तो दौनों में बहुत अंतर है तो placement जानना बहुत तूर तीसरा है जो मैं हमेशा believe करता हूँ सबसे important बजार का वो है confirmation confirmation का मतलब हो गया हमें यह pattern तो बन गया है और शायद market इस pattern को respect भी कर रहा है बट क्या यह confirm हो रहा है कि मैं जो एक judgment बना रहा हूं market का वो candlestick के बाद वाला market का action उस judgment को confirm कर रहा है so IPC मतलब identification, placement और confirmation यह याद रखना है तो अब mind में यह याद रखेगा IPC, IPC, IPC बढ़ा लिजे, जब आप candlestick point of view से काम कर रहे है तो IPC को बढ़ा लिजे अब उसके बाद मैंने कुछ-कुछ pointers बना रहे हैं, notes बना रहे हैं इसलिए मैं बार-बार अपने papers की थरफ भी जा रहा हूं तो क्या ना आपके लिए कुछ भी record करता हूं तो थोड़ा homework करके, सोच समझ के एक scripting नहीं करता हूं बढ़ा इसलिए अपने pointers बना लेता हूं ताकि आपके साथ एकतम clear-cut proper बात कर सको एक चीज़ हमेशा ध्यान रखे कि perfect कुछ नहीं होता है हमारी life में perfect कुछ नहीं होता है ना हमको perfect बीवी मिलती है ना उसको perfect husband मिला ना कोई लड़का perfect होता है ना भी लड़की perfect होती है, so situation भी perfect नहीं होती है, तो candlestick का जो pattern है वो perfect नहीं होगा, उसमें 19-20 का फरक होगा, इसलिए क्या होता है कि कई softwares आपको वो patterns को code करके दे देते हैं, क्या चाहिए pattern identify करो, चलो software निकाल के दो हो सकता है कि वो pattern जो theoretically defined है जब हम उसको software में code करते हैं, तो शायद वो pattern सही तरीके से code ना हो because there is always an approximation ठीक है, तो perfection की तरफ मत जाएगा, approximation देखेगा और वैसे भी जब आप chart को analyze करते हैं after candlestick तो आपका mind कही ना कही उस market condition को accept कर लेता है, तो comprehend करने के लिए आपको perfection नहीं चाहिए, आपको approximation चाहिए, क्यों? ज़रुई देने कि हर चीज आपको perfect मिलने चाहिए लाइफ में क्यों? चलिए, आगे बढ़ते हैं तो अब हम लोग क्या करेंगे? एक एक करके वो patterns को देखेंगे, समझेंगे क्या है और उसके लिए मैं stockage यूज करूँगा और यह जो मैं आज आपके साथ डिसकस करूँगा stockage में, यह free feature है stockage में, तो दोस्तों जिनकों जिनकों हमारी तरफ से free features की एक हमेशा रहती है न, की free क्या है तो आपके लिए यह pattern recognition जो है, आपने यह free में कर लगा है तो आप इसको देखेगा और concept को आप लोग एक एक करके समझेंगे तो सबसे पहले stockage के अंदर में, मैं scan के अंदर जाऊंगा, और scan में मैं देखूंगा candlestick scans जैसा कि आपको नाम से पता लगया होगा candlestick scans का मतलब मैं वो stocks identify करने की कोशिश कर रहा हूँ, जिसमें एक particular candlestick pattern meet होता है ठीक है, लेकिन मैं अभी उस point of view से आपको scan नी दिखाऊंगा अभी मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि कैसे आप candles को समझें और उसका concept को जाने और आज का जो discussion है इसमें मैं reversal पे ज़्यादा बात करूँगा क्यों? मुझे लगता है कि trend identification करना easier है बशकर वो trend conclude हो रहा है वो सबसे tough काम है क्योंकि आप top नहीं देख सकते आप bottom नहीं बना सकते candle stick के अंदर में एक power है कि वो आपको शायद top और bottom दोनो दरशा सकता है और मैं आपको examples भी कुछ कुछ दिखाऊँगा आपको देख के बड़ा मजाएगा वो examples केंते वे बट चलिए अपने एके करके कुछ continuation patterns को दिखते है आज मैं discussion जब आपके साथ करूगा ना तो मैं reversal pattern की बात करूगा reversal क्यों? क्या होता देखे जब trend उपर की तरफ है तो it's easier to identify the trend simple trend line से बन जाता है लेकिन वो trend जाके कब conclude होगा और कब market एक reversal में चला गया है चाए तेजी का reversal चाए मंदी का reversal ये जानना बहुत बहुत ज़रूरी है तो आज का discussion में reversal पे focus करेंगे और candle stick इतना powerful utility है कि reversal के अंदर में एक तरीके का edge आपको मिल सकता है अगर आप उसको उसी purpose के लिए use करेंगे तो ठीक है? तो सबसे पहले बात करता है bullish reversal scans के बारे में patterns के बारे में तो सबसे पहला concept है hammer hammer मतलब हथोड़ा हथोड़ा दोस्तों ये है उपर में और नीचे में है body और उपर में छोटा सा हो सकता है cap हो या ना भी हो इसको बोलते हैं हथोड़ा hammer तो आपको यहाँ पर symbolically भी नजर आएगा में थोड़ा zoom in कर देता है इसको आप देखे hammer का मतलब हो गया उपर में जो body मतलब open और close का जो distance है वो relatively कम है लेकिन नीचे का जो line है वो high है चीक है अब hammer green भी हो सकता है red भी हो सकता है जैसे गिरते वे बजार में अगर green hammer आए तो बहुत अची बात है लेकिन गिरते के बजार में अगर लाल hammer आए तो भी ठीक है because important यह नहीं है कि open और close के बीच में gap कितना है open close के ओपर है कि close open के ओपर है important यह है कि जो नीचे का wick है वो बढ़ा है कि नहीं है तो hammer by the way दोस्तों अगर मैं आपको एक बात दिखाऊँ बहुत interesting है जब आप किसी भी candlestick scan में जाएंगे और यहां eye press करेंगे stockage में तो यहां आपको video नजर आ जाएगा जो हमने record कर रखा है तो आप चाहें तो यह video भी देखके पूरे concept को micro level पे सीख सकते हैं 3-3-4-4 minute के video एक एक pattern पे हमने बना रखा है बहुत interesting काम कर गए दोस्तों इसका फाइदा उठाइए और अगर आप app में है तो app में अगर right swipe करेंगे ऐसे तो आपको यह videos का access में जाएगा free है इसमें भी कोई पैसे नहीं है तो hammer आपको समझ में आगया दोस्तों नेक्स्ट है एक तरिके का reversal pattern है पहले दोस्तों हम लोग reversal bullish reversal पे बात कर रहें ठीक है और जो important important है देखिए मैंने आप star कर रखा है कि यह सब तो मैं देखता ही देखता हूँ और इसका भी क्या relevance है मैं आपको बताऊंगा बाद में बट अभी आप यह समझे कि जो मैं star कर रखा हूँ यह सारे important candlestick reversal patterns है दूसरा है bullish engulfing bullish engulfing मतलब अब आप देखिए यह दो candle pattern है ठीक है पहला वाला candle जो है वो लाल है घ्यान रखिए इसका मतलब यह मंदी का बजार था लाल candle बना लेकि next candle जो बना वो हरा बना और पूरा लाल candle का जो body है और हरा candle का जो body है हरा candle का body ने लाल candle के body को capture कर लिया आप देखिए symbolicली यह आप नजर आ रहा है न तो इसका मतलब यह होता है कि probably a last leg of market fall है next candle क्योंकि हरा हो गया देखिए इसमें हरा है कुछ software के अंदर में white होता है और dark black होता है जो market गिरता है यह red होता है तो आपके software पर डिपन करता हो तो bullish engulfing का मतलब हो गया कि एक reversal आ सकता है अब question यह है किसा reversal तो आ सकता है तो आपके इसाब से मेरे को इस candle में कब भाई करनी चाहिए important question है करेंगे बड़ जो चोटी सी इस answer देनी कोशिश करता हूँ कभी भी किसी भी candle में जब formation होता है तो same candle पर हम trade नहीं initiate कर सकते है बिकर जब तक form ही नहीं हुआ तब तक हमको कैसे पता कि यह candle initiate हो गया हमेशा हम next candle का wait करते हैं और अगर previous candle का high low toad गया है जैसे इस case के अंदे में reversal है तो अगर high toad जाएगा तो मैं ले लूँगा क्योंकि next candle ने previous candle का high को तोड़ दिया है और अगर low तोड़ दिया है तब इसका मतलब यह जो pattern है यह nullify कर दिया गया है तो मैं stop loss ले लूँगा ठीक है तो next candle should be used for trade execution एक दो और बात है दोस्तों मैं आपके साथ करना चाहता हूँ conceptual बात हैं कि जबी भी आप market में trade करते हैं तो दो चीज़ों पर धियान रखना है पहला volume कि अगर किसी candle पे जो follow on candle आ रहा है उस पे अगर volume का support है इसका मतलब बहुत लोग believe करते हैं तो आपको confidence आएगा trade करने में दूसरा time interval अगर आप 5 minute का candle देख रहे हैं तो उसका accurate होने का chances कम है अगर आप weekly candle देख रहे हैं तो उसका accurate होने का chances जाता है तो जितना बड़ा हम अवधी बनाते हैं अपने identification process का उतना high chances है कि आप candle का effectiveness को देख पाएंगे कही लोग बोलते हैं कि सर मैं तो 5 minute का chart देखता हूँ और candle stick तो work नहीं करता है ऐसा नहीं है candle stick जो है वो एक market का situation को हमको दर्शार आ है लेकिन उसके बाद क्या market ने उसको respect दिया वो जानना जरूरी है which is confirmation and क्या there is enough players in the market who believe what you believe तो volume और time frame ये दौनों भी उतरह important है in that process तो process क्याता है फिर repeat करते है identification number two is placement कि वो कहां place हो रहा है और number three is confirmation तो गिरते वे बजार में अगर पहला नीचे के level पे dark आया है और फिर हरा है मतलब placement गिरते वे बजार में placement है तो वो अच्छी बात है एक बार अंदर चलते हैं देखते हैं कुछ stockage में आ रहा है ये देखें कितना interesting stock है PNB Housing Finance एक बार अंदर जागे देखते हैं तो stockage के अंदर में एक साल का में data देखता हूँ तो देखें ये गिरता वे trend है अगर गिरते वे trend के अंदर में ये stock अगर ये pattern भना रहा है तो chances है कि next candle अगर इस candle के high के उपर चले तो ये stock reverse कर जाएगा मतलब ये जो negative fall है ये negative fall को reverse कर जाएगा कुछ examples मैंने आपके लिए रख रख हैं Nifty, Bank Nifty के वीजियो में towards the end of this video आपको बताऊंगा बड़ देखें ये stock it से ना इतना easy हो गया है कि किस stock में क्या pattern आ रहा है वो तुरांट identify होता है और जैसा कि मैंने कहा कि क्योंकि ये पूरा tech working है तो ऐसा लिए 100% accurate होगा बड़ ठीक है 95% भी हम अगर accuracy working कर लें तो हम कहीं ये प्रोसेस के अंदर में विजयता बन गया let's go to the other pattern तो हमने बात कर ली hammer के बारे में ठीक है हमने बात कर गी engulfing pattern के बारे में bullish engulfing pattern जैसे hammer होता है जिसमें उपर में होता है और line होती है वैसे inverted hammer भी होता है मतलब उपर का विक और नीचे में body क्यांकि body छोटी सी होती है तो या तो ऐसे होगी या ऐसे होगी doesn't matter ठीक है तो hammer का मतलब यह नहीं कि तेजी hammer का मतलब है कि राई चल रही है open और close दोने मोटा मोटी एक पास में है और कोई न कोई है जिसने activity की है चाए उपर से नीचे गया यह नीचे से उपर गया activity हुई है तो hammer reversal है जब market गिरता है तो चाए hammer हो चाए reversal hammer हो inverted hammer जिसको बोलते है दोनों ही situation के अंदर में market में reversal आ सकता है जैसे inverted hammer अगर आप यहां देखें तो example के रुप में देखते हैं की oil India, Tata LXC यह देखें तो इसका prerequisite क्या है कि एक downtrend होना चाहिए अब downtrend जबूरी नहीं है कि एक साल दो साल का downtrend है एक छोटा सा swing का downtrend में भी reversal आएगा तो शायद वो stock reversal की तरफ उपर चला जाए अगेन वापस से caveat थो कर रहा हूँ एक warning है की यह एक tentative science है next candle जब तक confirm नहीं करे तब तक मुझे एक काम नहीं करना है तो Tata LXC के example लेते हूँ और मैं तोरह trading view भी यूज़ करता हूँ इसके अंदर में ताकि और better अपने को understanding होए तो Tata LXC देखते है कि यह trading view का chart और clearer नज़र आएगा आपको यह देखिए तो Tata LXC ऊपर जाके नीचे reversal दिया है नीचे जा रहा है छोटा सा trend है यहाँ पर एक inverted hammer बन गया तो इसका high इसका high क्या है भई 8635 मतब 8635 के ऊपर अगर Tata LXC चला तो यह reversal confirm कर देगा तो यहाँ पर मैं एक काम करता है एक line draw कर देता हूँ और यहाँ पर एक alert डाल देता हूँ कि भईया इसके उपर में अगर जाना चलू करे तो मेरे को तुम बता देना तो trading view को मैं use करता हूँ थोड़ा chart का और detail देखने के लिए और stockage को मैं use करता हूँ अपने quantitative algorithm के लिए because trading view में भी candlestick के patterns है जैसे मैं अगर आपको यहाँ पर दिखाऊं indicator में अगर हम जाएं वहाँ पर technical में अगर मैं hammer ढूलू inverted hammer में select करो तो देखें यहाँ पर trading view इसको capture नहीं कर पा रहा है तो यह यह actually beta version है अभी तक trading view में इसने mastery नहीं किये हमने मोटा मटी कर लिया है क्योंकि candlestick हम बहुत ही time से stockage के अंदर में डाल के बैठे है तो यह देखें बड़ा interesting नाम आ रहे है जिन्होंने कि inverted hammer जिसमें नजर आ रहा है तो hammer हो गया inverted hammer हो गया engulfing pattern हो गया उसके बाद चौता है piercing line piercing line देखें क्या होता है bullish engulfing का क्या होता है कि छोटा एक candle है और फिर उसको cover करता हुआ बुरा candle है but piercing line क्या बोलता है कि भई हो सकता है कि पूरा cover ना हो लेकिन इसका अगर 50% भी cover हो जा रहा है तो बहुत अच्छी बात है तो piercing line का वोई concept है कि जो candle बना क्योंकि downtrend का था तो red candle होना चाहिए ठीक है और जो green candle next बना वो मोटा मोटी इसका इस candle का 50% को cover कर ले रहा है तो it's called piercing line तो piercing line के अंदर में कौन सा stock है अभी major stock में कोई भी stock नहीं है अगर मैं इसको major stock को हटा देता हूँ और मैं इसको all NSC stock कर देता हूँ तो देखते हैं कौन सा आया देखें एक stock है Cupid Limited, Ocea Hyper Retail यह सब small cap stocks इन में देखिए मोटा मोटी body का 50% यह candle cover कर ले रहा है तो इसको बोलते हैं piercing line क्या दोस्तो समझ में आ रही है बहुत ही सिंपल हमने कर दिया है और एक एक concept पे हमने learning video बना रखा है तो आई प्रेस करीए देखे piercing pattern पे एक 3 minute का आपको वीडियो मिल जाएगा तो concept हमने अच्छे से समझा रखा है अब आप थोड़ा समय देंगे रहा 2 घंटे, 3 घंटे देंगे तो यह पुरा समझ में आ जाएगा तो hammer, inverted hammer, engulfing pattern piercing line, उसके बाद आता है एक pattern है जिसका नाम है harami यह नाम तोड़ा सा weird सा है बट इस pattern के बारे में मैं discuss करूँगा थोड़ा bearish side जब आएगा रहा तो उसमें discuss करूँगा वहाँ इसका impact बड़ा अच्छा होता है bullish में थोड़ा सा इसका मुझे impact diluted रखता है इसलिए हमने आपर harami pattern को bullish में नहीं दिया है बट भेरश पर बहुत अच्छा work करता है एक है bullish harami cross है जो थोड़ा different है उसके बारे में बात नहीं करेंगे तो पहला candle red है हमेशा ध्यान रखें जभी भी हम लोग reversal की बात करते है पहला candle should follow the previous trend अगर downtrend है तो पहला red होगा पहला red बड़ा candle के बाद एक छुटकू सा candle होता है नीचे जो मुटा मुटी body में नहीं आता है वो अपना नीचे में एक छोटा सा body बनाता है और उसके बाद एक green candle आता है जो again एक नहा body बनाता है तो बड़कू छुटकू और बड़कू मिलाके एक morning star candle बनता है अगर इसके अंदर में चले तो देखें ये stock है करिब्रा integrated technology इसके अंदर में morning star बना है तो चले इसको ट्रेडिंग में देखते है Cerebra Integrated Technology ठीक है तो ये देखें ये कितना प्यारा सा है इसमें downtrend है यहाँ पर इसने morning star बनाया बड़केंडल लाल फिर एक छुटा सा body और फिर बड़केंडल green अब वही बात है इस candle का high के अगर उपर चला तो फिर इसके उपर में एक moment आ सकता है एक बात ध्यान रखेगा moving averages, trend line इन सब का बहुत बड़ा रोल है तो अगर जैसे इस stock के अंदर में 200 day moving average ये moving average, ये कौन सा moving average है इस price पे 77.15 पे तकरिबन 50 day moving average है तो ये इस price को अगर थोड़ा और इस moving average के उपर भी trade किया तो definitely इसके अंदर में बढ़ा moment मिल जाएगा तो ये stock radar पे रखने लाएके तो stockage में क्या beauty है न कि आप हर ये सब patterns से stocks identify कर सकते है जिनको आप radar पे रखना चाहेंगे चीक है अब उसके बाद ये तो होगे देखें बुलिश वाले hammer, inverted hammer, engulfing pattern, piercing line bullish harami and morning star bullish harami में आपको बताऊँ वा बेरिश side में रखे अब हम लोग बात करते हैं बेरिश side वाले again reversal because reversal पे एक focus रहना अभी बहुत सरूरी है अब reversal के अंदर में बात आती है hanging man तो क्या नजर आ रहा है जब तेजी का बजार है और तेजी का बजार में अगर hammer बनें तो उसको hanging man कहते है as simple as that नाम अलग अलग यूज किया गया है बड़ मोड़मेडी काम दोनों एक ही करते है तो जो मैंने आपको बताए नाम उनी का बेर साइड में अलग अलग नाम है बड़ काम यह की है तो hanging man एक हो गया shooting star वो ही है तेजी की बजार के अंदर में अगर hammer बनता है inverted hammer inverted hammer का उलटा shooting star थीक है उसका बाद चलते है engulfing engulfing pattern आपको याद है bullish engulfing pattern मतलब यह छुटकू और इसके उपर में पूरा body उसी का उलटा अगर आप bearish share में देखेंगे तो इसको बोलते है bearish engulfing यह देखे bearish engulfing यह रहा छुटकू लेकिन green candle क्योंकि यह तेजी के रिवर्सल है छुटकू green candle और बढ़कू लाल candle तो यह bearish engulfing है देखें कोई stock आ रहा है क्या इसमें यह देखें BPCL sorry BPL Limited यह काम करते हैं इसमें सी major stocks कर लेते हैं because उसमें मोटा मोटी बड़े stocks आ जाएंगे so let us do that okay delta corp bearish engulfing mishra dhatu nigam bearish engulfing इसका मतलब reversal हो सकता है तेजी से नीचे की तरफ यह जा सकते है जा सकते है कब confirm होगा जब उस candle का low के वो नीचे जाएंगे तो confirm होगा चीकर है यह बात आगे बढ़ते हैं उसके बात है dark cloud cover dark cloud cover is piercing line piercing line याद है न कि में minimum 50% body अगर cover होता है तो चलता है पूरा नी 50% तो piercing line का bear में opposite हो गया bear side में dark cloud cover यह देखें dark cloud cover दिख रहा है यह आपे कितना प्यार से हम लोग ने pictorially इसको present कर रखा अगर आप इस पे ध्यान देंगे न 21 दिन तक इन पे ध्यान दीजे आपको habit हो जाएगी और आपको बड़ा मजाएगा उसके बाद है bearish harami तो harami के बारे में जो बात करनी थी तो अभी bearish harami की बात करते है bearish harami क्या हुआ कि यह जो engulfing pattern engulfing क्या करता है छुटकू और बढ़कू harami जो है वो उल्टा है बढ़कू और छुटकू पहले बढ़कू होगा और छुटकू शुट भी within the part of the body तो bullish harami में क्या होगा कि जो candle होगा again यह reversal pattern है तो बड़ा लाल candle और green यहाँ पे in case of bearish reversal मतलब तेजी में reversal बड़ा green candle और फिर छुटकू लाल इसको बोलता है harami तो bullish harami एक अलग हुआ bearish harami bearish harami बहुत अच्छा वग करता है क्योंकि बड़ा candle बनने के बाद जब छुटकू आता है उसको capture का निग्री तो बहुत अच्छा वग करता है उसका बाद चलते हैं evening star evening star जैसे morning star है वैसे evening star morning star में क्या था मतलब तेजी के बजार में green candle फिर एक छुटकू सा लाल candle एक छुटकू सा candle उसका color क्या होगा उस matter नहीं करता है में बनी less candle जो है वो लाल candle तो वो होगया evening star evening star का थोड़ा हमको bearish reversal में impact वा कम नज़र आता है अब तीन और pattern है जिसको अपने को ध्यान रखना है उनको कहते है दोजी तो दोजी दोजी का मतलब हो गया एकदम कोई idea नहीं है क्या होने वाला है क्या कि दोजी क्या होता है एक cross आपने देखा है cross line और cross मतलब open और close almost same है ठीक है high बनाया लो बनाया मतलब certainty नहीं है तो इसको भी हम लोग अगर study करें तो neutral scan में चलते है यह हैं 2G and near 2G तो यह सारे stocks जो है वो 2G के पास में अब 2G जो है वो कोई तरह का एक indication नहीं देता है बट हाँ वो एक alert कर देता है कि यहां किसी ने किसी की लड़ाई चल रही है तो अगर next candle 2G का high तोड़े या low तोड़े तो definitely उस candle को हमको देखना है for our trading purpose ठीक है तो total में हमने 15 candlestick pattern की study कर ली और जितना आप practice करेंगे उतना आप और better होंगे हर candlestick pattern पे यहां पर English में video भी बना हुआ है तो आप चाहें तो वो video भी देख सकते है if you understand English और practice कीजे जितना practice करेंगे उतने आप perfect बनेंगे अब थोड़ा nifty bank nifty के chart में चलते हैं और मैं आपको कुछ जादू दिखाता हूँ तो nifty के अंदर में मैंने highlight कर रख है देखे यह nifty का एक दिन का chart है downtrend यहां पर उपर में देखिए trend line पर उपर जाके एक bearish engulfing create हो गया bearish engulfing मतलब समझ गया न? engulfing pattern bearish मतलब तेजी का बजार में एक green candle बना फिर engulf करते वे एक red candle बना और next candle जब इसके low के नीचे गया it was a short opportunity उसके बाद 2G cross, 2G cross मतलब cross plus और उपर में line 2G cross मतलब कुछ हो रहा है और जैसे next candle 2G cross का high तोड़ा देखें market एक तरफा चला generally क्या होता है जो support और resistance line पे या moving averages के support पे अगर market में इस तरह का pattern बनता है तो उसका बहुत जादा impact होता है उपर में देखें dark cloud cover dark cloud cover मतलब dark cloud cover मतलब जो तेजी में जो green candle बना और उसके बाद जो red candle बना वो मोटा मोटी 50% of the body of the green candle को cover कर रहा है इसलिए बोलते हैं उसको dark cloud cover देखें क्या जबरदस work करता है यही चीज़़ में अगर bank nifty में करूँ तो यहाँ पर भी देखें top में करें कि reversal के अपने बात करें और अपना रोल है कि reversal कैसे पकड़ें थाकि बड़ा पैसा छोटे stop loss में reversal में बहुत अच्छा पैसा आता है तो यहाँ पर shooting star बना यहाँ पर एक hammer बना यहाँ पर dark cloud cover बना जो कि nifty के साथ पी था और यहाँ पर piercing line बना तो इस तरह से अगर हम अपना observation skill को अच्छा रखें ध्यान रखें daily basis पे bank nifty nifty में at least identify करें trading view के अंदर में algorithm उन्होंने बनाया है बड़ अभी तक उतना अच्छा नहीं है तो मैं उसको recommend नहीं करूँगा आपको stockage से use करके free में अगर आप इसके अंदर में stocks specific candlestick को use कर पाएं और stock identify कर पाएं तो आपको इससे बहुत फायदा होगा एक काम आप क्या कर सकते हैं कि आप combo scan बना सकते हैं और यहाँ पे stocks के price actions प्लस candlestick को combine करके आप combination बना सकते हैं ताकि आपको वो specific stocks market या stockage दे जो stocks के अंदर में कुछ activity हो सकती है तो जाने से पहले मैं एक और बात कहूंगा कि यह तो हो गया मेरी तरफ से आपको एक free learning content और आशा कर रहा हूँ आपको पसंद आया होगा और आप अपने दोस्तों के साथ में अपने family members के साथ में share करेंगे और मुझे और motivate करेंगे उसके अलावा अगर आपको लगता हो कि मैं आपकी और मदद कर सकता हूँ हमने एक बहुत ही प्यारा सा course बना रखा है candlestick पे तो अगर आप search करेंगे candlestick इस course का नाम है candlestick made easy यह English में course है जिसमें तक्रीबन 11,300 लोगे ने इन्रोल कर चुका और बहुत यह अच्छा review है इसमें candlestick के बारे में हमने वीडियोस बना रखे हैं ताकि आप इसको सीख सकें और candlestick पे अगर आपको हिंदी में हमसे सीखना है बहुत ही reasonable cost में अगर आप triple line courses में जाएंगे view all तो वहाँ पर आपको यहाँ language change करें अगर हिंदी करें तो यहाँ पर आपको course ना चराएगा candlestick अभुआ असान जिसको साथ हजार से जादा लोगों ने ले रखा है और इसमें भी तकरीबन 15 से 20 वीडियो है आप अगर देखेंगे तो यहाँ पर आपको concept समझ में आ जाएगा अगर आप coupon code with 50 वी आई वी 50 अगर आप coupon code with 50 यूज़ करेंगे ये दोनों course में तो आपको 50% offer मिल जाएगा इस course में अब point यह है कि क्या आपको ये course लेना चाहिए वैल जो मैंने पढ़ाया है शायद वो पढ़ायी sufficient है लेकिन जब आप course लेते हैं तो ये जो मेहनत हम कर रहे हैं आप कहिने कहिन उस मेहनत मेहनत को सभाशी दे रहे हैं तो course लेंगे तो हमको contribution में जाएगा दूसरी बात जब आप course लेते हैं तो आपके बहुत सारे questions होंगे उस questions का answer देने का एक obligation हमारे उपर और हमारी team के उपर में आ जाता है तो definitely आप हमसे जुडिये ये course लीजे और उसके अलावा ये जो वीडियो है ये है तो अच्छा अगर आप चाहें तो इस वीडियो को अपने family अपने friends में share करके उनको भी candle stick का जो power है ये जो 15 patterns मैंने आपको बताया ये concept मैंने आपको समझाया ये power को आप लोगों के साथ में share करेंगे तो आपको अच्छा करमा भी मिलेगा और हम सब market में एक अच्छे तरीके से sensible तरीके से खुद के sense के इसाब से market में participant कर पाएंगे और better market participant पर पाएंगे आज़ा कर रहा हूँ ये वीडियो पसंद आया होगा लंबा टरंग गया बट मुझे बहुत अच्छा लगा ये वीडियो आपके लिए record करके और अगर आपको भी पसंद आया होगा तो आपको एक ही काम करना है इस वीडियो को share करना है और अगर मेरे चैनल के साथ अभी तक नहीं जुड़े हैं तो बच जुड़ना है सब्सक्राइब करना है ताकि इस तरह के और knowledgeable content मैं जो बना रहा हूँ वो आप अच्छे से consume कर पाए Thank you, bye bye, please take care